हेलो फ्रेंड्स, ये पी रही हूँ मैं गर्म पानी। ठंड लग रही है इसलिए मैंने ये शॉल भी ओढ़ रखी है। और आज अनाया के लिए सिंपल फूड बनेगा क्योंकि अनाया की तबीयत ठीक नहीं थी, तो अनाया के लिए सिंपल खाना ही बनना है। जब उसकी तबीयत ठीक नहीं होती तो मैं सिंपल खाना ही हमेशा प्रेफर करती हूँ बनाना और खाना भी। तो आज मैं बनाऊंगी aloo gajar matar दिन के लिए, और रात के लिए बनाऊंगी प्याज टमाटर वाले चावल बनाऊंगी। तो मैं कैसे बनाती हूँ वो आज आपके साथ उसकी रेसिपी शेयर करूँगी, दोनों की रेसिपी शेयर करूँगी। सिंपल फूड भी कभी कभी शेयर करना चाहिए। तो चलो चलते हैं किचन में। पहले मैं पानी फिनिश करती हूँ, फिर चलते हैं किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo gajar matar ki sabzi. I know आलू थोड़े से ज़्यादा हैं गाजर के अकॉर्डिंगली, लेकिन मनु और अनाया को ना आलू ज़्यादा पसंद है और वेजिस थोड़ी सी कम, इसलिए मैं उनके अकॉर्डिंग ही ज़्यादातर खाना बनाती हूँ। तो यहाँ चार बड़ी गाजर ली है, पाँच आलू और एक कप मटर। और अब कढ़ाई में तेल डाला है, ये सरसों का तेल है, ये ऑलरेडी गर्म है। इसमें मैं डालूँगी वन टीस्पून जीरा, और जीरा को हल्का सा ब्राउन करने के बाद इसके अंदर मैं सारी वेजिटेबल्स डाल दूँगी, मतलब कि जो जो मैंने काटा है, aloo gajar और मटर, इन सबको मैं डाल दूँगी। अब इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच नमक। नमक डालने से क्या होता है कि सब्ज़ी जल्दी कुक हो जाती है। और साथ में मैं डालूँगी इसमें एक दो घूंट पानी, और पानी इसलिए डालूँगी ताकि सब्ज़ी चिपके नहीं।
तो गाइस मम्मा की हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब है प्याज काटते हुए।
आंसू आ गए।
<laughs>
बहुत क्या कड़वा प्याज है, बहुत ही गंदा।
मैंने मम्मी को बोला अपने मुंह में ब्रेड रख लो।
<laughs> कहती एक लाइफ हैक है, मैंने कहा वो पहले बताना था ना, <laughs> मैं प्याज भी काटना शुरू कर चुकी। ये लाइफ हैक देखती रहती है यूट्यूब पे और फिर मेरे को बताती रहती है, कभी स्किन केयर से रिलेटेड, तो कभी कुछ। अब जितने aloo gajar matar रेडी होंगे इतने मैं प्याज टमाटर वाले चावल बना लेती हूँ। तो यहाँ मैंने ऑलिव ऑयल का यूज़ किया है टू टेबलस्पून, और साथ में प्याज लिए हैं तीन प्याज, तीन टमाटर और दो हरी मिर्च। तो बहुत सिंपल है ये, कुछ नहीं करना, बस जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें मैं प्याज डाल दूँगी, और प्याज के साथ साथ ही इसके अंदर मैं डाल दूँगी दो हरी मिर्च। आप चाहो तो उसको अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन अनाया और मनु को अच्छी लगती है हरी मिर्च, किसी भी चीज़ में मैं डालती हूँ। तो ये ज़्यादा तीखी नहीं थी इसलिए मैंने इसको डाल दिया। अब प्याज को जल्दी कुक करने के लिए इसके अंदर मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून नमक। नमक डालने से जो भी चीज़ में मतलब आप नमक पहले स्टार्टिंग में डाल दो ना, तो सब्ज़ी जल्दी से कुक हो जाती है।
अब जब प्याज ब्राउन हो जाए तो इसमें मैं डालूँगी टमाटर। आप चाहो तो इसमें और भी वेजिटेबल्स डाल सकते हो, लेकिन ये सिर्फ मैं प्याज टमाटर वाले चावल बना रही हूँ जो मनु और अनाया दोनों को अच्छे लगते हैं। और यहाँ अब मेरी सब्ज़ी भी रेडी हो चुकी है आलू गाजर मटर की। अब इसमें मैं डालूँगी मसाले, और मसालों में मैंने डाला है वन एंड हाफ़ टी स्पून नमक, वन एंड हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, थ्री फोर टीस्पून हल्दी, थ्री फोर टीस्पून अमचूर पाउडर। और अमचूर पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा इसलिए क्योंकि इसमें कोई टमाटर की खटाई नहीं है, इस वजह से। वन फोर टीस्पून गरम मसाला पाउडर है। और अब इसको मैं थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और इसमें मैं अब डालूंगी वन टीस्पून, अ, मसाला, आप कह लो या सब्ज़ी मसाला कह लो, मिक्स मसाला कह लो, कुछ भी कह लो, कुछ भी नाम दे दो आप इस मसाले को। ये वाला मसाला है जिसका मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। कुछ मैंने अलग से कुछ पीसा नहीं है, सिर्फ कुछ ड्राई मसालों को मैंने मिक्स किया है, लेकिन क्वांटिटी क्या क्या है वो आपके साथ एक दिन शेयर करूंगी। और ये है aloo gajar matar ki sabzi एकदम रेडी, जो कि आप परांठों के साथ खाओ बहुत टेस्टी लगती है। और यहाँ पे प्याज टमाटर भी भुन चुके हैं। अब इसमें मैं डालूँगी वन एंड हाफ़ टी स्पून नमक, और इसमें नमक पहले भी जा चुका है, और हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून अमचूर पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, थ्री फोर टीस्पून लाल मिर्च और वन फोर टीस्पून गरम मसाला। अब इनको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूँगी चावल। चावल मैंने मॉर्निंग में ही बना के रख दिए थे और ये है वन ग्लास, ठीक है, एक ग्लास चावल है। तो इसको और एकदम गर्म चावल नहीं डालने होते, नहीं तो ये बिल्कुल टूट जाते हैं, अच्छे से नहीं बनते हैं, थोड़े खिले खिले रहने चाहिए। तो इसमें मैं सारे चावल डाल दूँगी और इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर टेस्ट करके देखूँगी, अगर थोड़ी बहुत भी कमी की कमी पेशी होगी तो वो मैं इसमें डाल दूँगी। I think इसमें और कुछ डालने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी। हाँ, हो सकता है इसमें मेरे को थोड़ा सा नमक डालना पड़े, क्योंकि एक ग्लास चावल के हिसाब से कम से कम दो चम्मच नमक तो डलता ही डलता है। और देखो मैंने आधा चम्मच और डाला है, तो आप उसी से आइडिया लगा सकते हो। और आपको जितनी क्वांटिटी में चावल बनाने हैं आप उसके अकॉर्डिंगली मसाले डाल सकते हो। मैंने अपने जितने चावल थे उसके अकॉर्डिंगली लिए थे। और अब मैं साथ में अपने लिए थोड़ा सा रायता बनाऊंगी। रायता तो खैर क्या ही, मतलब दही में सिर्फ जीरा, नमक और मिर्च, मिर्च डालूंगी। तो हम ये दही यूज़ करते हैं खाने के लिए, हम ये क्लासिक मदर डेयरी की दही यूज़ करते हैं। और ये जो दही है, अ, गढ़वी दही लिखा है, मेट्रो और पंजाब का टेस्ट है इस दही में, ऐसा लिखा हुआ है। तो इस दही को हम चटनी के लिए यूज़ करते हैं या कढ़ी के लिए यूज़ करते हैं। तो नहीं, वैसे हम इसको खा भी सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मतलब एज ए रायता भी हम इसको खा सकते हैं। और यहाँ पे मैंने अपने लिए सिर्फ रायता बनाया है और कोई खाएगा नहीं, मनु नहीं खाते हैं इस मौसम में भी, लेकिन कभी-कभी खा भी लेते हैं, लेकिन वो बहुत रेयर खाते हैं। मैं बीच-बीच में फिर भी खा लेती हूँ, मुझे अच्छी लगती है। लेकिन वैसे मुझे अवॉइड करनी चाहिए दही, लेकिन मुझसे होती नहीं है, मुझे बहुत अच्छी लगती है दही। और इसमें मैंने बिल्कुल ज़रा सा जीरा पाउडर डाला है, नमक ज़रा सा बिल्कुल, और मिर्च अपने मतलब लगा लो ये हाफ बाउल मैंने अपने लिए दही बनाई है, सॉरी रायता बनाया है, तो वही अपना इंजॉय करूँगी अपने खाने के साथ। तो ये रहा मेरा लंच। और लंच में मैंने आज अपने लिए परांठी बनाई। परांठी के साथ ये वाली सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। आप ट्रैवलिंग पे कहीं पे जाओ और इसको पैक करके लेके जाओ, बहुत टेस्टी लगती है। और अनाया ने बोला कि मेरे को सेम टेस्ट की दोबारा से जल्दी बना के देना, तो मक्खन के साथ साथ में इंजॉय कर रही हूँ। और अपना पुलाव ले लिया और रायता, सैलेड, बस।
सो गाइज, ये था मेरा आज का लंच। ये मैंने रेसिपी जो आपके साथ शेयर करी है, इसको एक बार बना के ज़रूर देखना और मेरे साथ शेयर करना अपने व्यूज़ के आपको कैसे लगे, आ, मेरी रेसिपी कैसी लगी। और आ, मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर करना। So bye bye and take care.